राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ विकासखंड में पनियाजोब जलाशय है, जहां मछली पालन करने के लिए केजकल्चर प्रोजेक्ट लगाया गया है। जलाशय में पूर्व में स्थानीय मछुआरे मछली पालन कर उसे बेचकर अपनी आजीविका चलाते थे, लेकिन स्थानीय नेताओं ने अपने पद का प्रभाव दिखाकर अपने रिश्तेदारों के नाम से केजकल्चर प्रोजेक्ट कर लगाया है। वहीं इस जलाशय का पानी पूरा डोंगरगढ़ शहर और आसपास के ग्रामीण पीते हैं। chattishgarh मत्स्य महासंघ की डायरेक्टर समलू निषाद, जो कि स्थानीय निवासी है, उन्होंने बताया कि इस प्रोजेक्ट में चौवन केज लगे हुए हैं, जिसमें आधा किलो मछली का पालन किया जाता है। प्रत्येक केज में लगभग 40 किलो चारा डाला जाता है, जिससे पानी दूषित हो जाता है, जिसमें छोटे जलाशय में बहुत प्रभाव पड़ता है। और ये प्रोजेक्ट लगाने के लिए लगभग गर्मी के दिनों में 30 फीट पानी की आवश्यकता होती है। पानी के दुष्प्रभाव की जानकारी जब आम जनों को पता चला तो इस प्रोजेक्ट के लिए आपत्ति लगाई गई, लेकिन शासन और प्रशासन इस ओर ध्यान नहीं दे रही है।
एक केज, एक केज, एक केज में चालीस किलो, तो वहाँ अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह दूनी चौवन केज लगा हुआ है। उस हिसाब से आप आकलन कर लीजिएगा तो फीडिंग होगा तो पानी कहीं न कहीं प्रदूषण होगा, है ना, उसमें कोई शक का बात नहीं है। बड़ा डैम में अंतर नहीं पड़ता है, लेकिन छोटे डैम में अगर रोज का रोज फीडिंग होता है तो उसमें, अ, जल प्रदूषण होने, अ, प्रदूषण होने का संभावना है।
जल है तो जीवन है। अभी हम खड़े हैं डोंगरगढ़ ब्लॉक में आने वाले ग्राम पनियाजोब में, जहां जलाशय है। इस जलाशय का नाम है पनियाजोब जलाशय। यहां आप देख सकते हैं मेरे पीछे में एक नीले कलर का एक डब्बा टाइप का दिख रहा है, इसे केजकल्चर कहा जाता है। इस केजकल्चर में मछली पालन की जाती है। इस केजकल्चर में लगभग छप्पन केज हैं और एक केज में लगभग प्रतिदिन चालीस किलो फीडिंग किया जाता है, चालीस किलो चारा डाला जाता है। तो जब इस चीज़ के बारे में जब हम मत्स्य महासंघ के समलू निषाद से जब बात किए और पूछे कि ऐसा क्यों, तो उन्होंने बताया कि चालीस किलो प्रति, चालीस किलो प्रति केज में यहाँ फीडिंग की जाती है, जिससे इस पानी में गंदा होना ब-, आम बात है। और मजे की बात यह है कि इस पूरे पानी को डोंगरगढ़ शहर पीता है जल संसाधन के द्वारा। जब इस चीज़ की जानकारी लोगों में जब पता चली तो कई संगठनों ने, स्थानीय कुछ राजनेताओं ने इस चीज़ में आपत्ति लगाई, लेकिन शासन ने इस ओर ध्यान नहीं दिया। यहाँ तक कि छोड़ो कि यह है कि नगरपालिका ने भी इसमें जल संसाधन विभाग में आपत्ति लगाई थी, लेकिन यह प्रोजेक्ट नहीं रुका। इस प्रोजेक्ट में जब लगाया जाता है तो नियम यह है, शासन का नियम यह है कि गर्मी के मौसम में तीस फीट पानी चाहिए, लेकिन अभी बरसात के मौसम में अगस्त महीने में तीस फीट पानी है। अब जरा ये सोचिए कि जब ती-, अगस्त के महीने में जब तीस फीट पानी है तो गर्मी के मौसम में कितनी पानी रहती होगी। और इस पूरे पानी को डोंगरगढ़ जल संसाधन के विभाग से आपूर्ति करता है।